मैं उज्वला बोल रही हूं कहां से बोल रहे हैं महाराश्टर से बोल रही हूं क्या पुछना चाह रहे थी बिटा मुझे सेकंड मैरेज करना है अच्छा अच्छा तो सेकंड मैरेज करना है तो सुक्र तो आपका ठीक नहीं है second marriage में भी तिकड़म हो रही है आपको लड़का पसंद आ गया? लड़का पसंद आ गया? एक लड़का पसंद था ही मुझे तो second marriage करने के लिए और second marriage करने के बाद में आपको गुस्थुख मिलना चाहिए जो आप चाहती है और जो कश्ट पूर्व में हुआ इसके पहले वो अब नहीं होना चाहिए लेकिन अभी जो लड़का आपको पसंद आ रहा है उससे आप शादी करना चाहते हैं तो वो लड़का भी चोटी-चोटी बातों में क्रोध करता है आपसे करता है या नहीं बताईए करता है थोड़ा-थोड़ा नहीं प्रेम भी उतना ही करता है और गुस्टा भी उतना ही करता है यह भी है लेकिन चोटी सी बात पर क्रोध आ जाता है उसको सबसे पहले आप जो है अपने शुब नाम क्या लिखती है उजवला उजवला वरशब रासी है आपकी वरशब रासी कर रासी स्वामी शुक्र है तो से पहले आप जो है अपने सुक्र का उपाय करें सुक्र का सुक्र पूजन करें ताकि आप जो योग बन रहा है इसके बाद योग ना बने वरना बार-बार छूटने के योग बनेंगे ये भी थोड़ा दिन रहेगा साथ नहीं बाएगा और फिर छोड़ देगा तो ये परिस्तिती नहीं बननी चाहिए इसलिकि ये सूर का और सुक्र का उपाय करें आप सूर्य जाब भी करवाएं सुक्र जाब भी करवाएं और इसके बाद में आप शादी करें ठीक है ठीक है बेटा रखें क्या-क्या पूछने चाहरे था आप पूछें तो यहीं मेरी शादी होगी या नहीं क्या दिखाई देता है आपको मिरको यह दिख रहा है कि जहां शादी होने वाली है वह भी छोड़ देगा क्योंकि आपका सूर्य और सूप्र डिस्टर्ब है ना तिकलं तिकलं हो रही है उसमें भी चुट चुटी बातों पर बात भी बात करता है फिर मिल जाता है फिर तेज हो जाता है यानि कि फिर गुस्ता दिखाता है फिर प्रेम दिखाता है है ना और यही परिस्तिती इसके प पता है छूटने का पती सुख आपको नहीं है पती सुख से वंचित के योग है बेटा और पती सुख अब जो हो गया सो हो गया लेकिन अब जो प्राप्त होगा वो जीवन भर आपके सांस रहना चाहिए यह मेरीा शाध्य होगी या नहीं यह बता ओट मुझे प्यार भी करता है और बात मी नहीं करता है नहीं तो मैंने आपसे बिना पूछे ही बताई हूँ ना कि पूछी हूँ आपसे यह शादी करेगा कि नहीं यह आदमी आपसे मैंने बिना पूछे ही बताई हूँ आपसे पूछी नहीं हूँ मैंने लेकिन ये मुझे शादी करेगा या नहीं या कब करेगा कब हो जाएगी मेरी शादी होने के चांसेस है क्या नहीं ये बताओ ये आपकी सादी होने के चांसेस हैं लेकिन ये तिकडम करता है ये छोड़ देगा शादी होने के बाद छोड़ देगा ऐसे बोल रहे हैं तुम रिस्ता बना के छोड़ देगा क्यों छोड़ देगा क्योंकि आपका शुक्र नीच भाव का बैट गया है और शुक्रका में उपाई करोंगी तो तब वो टिकेगा ना खाद तब वो टिकेगा क्योंकि कारण है अब बीमारी हो गई है तो उस बीमारी का इलाज कर देंगे तो बीमारी निकल जाएगी तो व्यक्ति स्वस्त हो जाएगा ना बिटा इसी प्रकार पती सुख क्यों नहीं मिला और पती सुख नहीं मिला तो उसका क्या कारण है वो कार पती प्रेम भी करता है और फिर सत्रुता भी दिखाता है जगडा भी करता है प्रेम भी करता है